नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं SVT790। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Multiprex Capsule के बारे में कि अगर आप Multiprex Capsule का प्रयोग करते हैं तो इससे आपको क्या, क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा, कैसे इसका प्रयोग करना है, कौन-कौन लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटे का आइकन आएगा उसे प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर कोई वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, बात कर लेते हैं Multiprex Capsule का किस केस में उपयोग किया जाता है। तो यदि आपको कमजोरी फील होती है, आपको ठीक से चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, या फिर अगर आप, आप थोड़ा सा काम करते हैं तो थक जाते हैं, तो उस केस में अगर आप Multiprex Capsule का प्रयोग करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों, वैसे तो पेटेंट medicine नहीं है, पेटेंट कैप्सूल नहीं है, लेकिन फिर भी इसका जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है, क्योंकि कई लोगों ने इसका प्रयोग किया है और उन्होंने बताया है कि इसके प्रयोग से हमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। तो दोस्तों, जो Multiprex Capsule हो, होता है, इसका प्रयोग आपको कब करना है? खाना खाने के बाद में सुबह, खाना खाने के बाद में शाम को। अगर आपको चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, आप थोड़ा सा वर्क करते हैं, आपको थकावट आ जाती है, या फिर कुछ लोगों में ऐसा होता है कि सुबह वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं और जैसे जैसे दिन ढलता जाता है तो उनकी, उनके फेस पे, उनके बॉडी में डलनेस आने लगती है, यानी उनको नींद नींद से आने लगती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम है अगर, तो उस केस में अगर आप Multiprex Capsule का प्रयोग करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, वैसे तो मार्केट में बहुत सारे जो है कैप्सूल्स अवेलेबल हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे, लेकिन उनका जो रेट है काफ़ी हाई है। लेकिन अगर आप मल्टीप्रेक्स को लेते हैं तो इसकी जो एम आर पी है केवल अस्सी रुपये है, और अगर आप थोड़ा सा बार्गेनिंग कर लेते हैं मेडिकल स्टोर पे तो हो सकता है आपको इस पचास साठ रुपये में मिल जाए। तो इसे आप परचेज कर लीजिए। इसका प्रयोग आपको केवल एक समय करना है, रात में सोने से पहले एक गिलास दूध, हल्का गर्म दूध के साथ में एक कैप्सूल का प्रयोग करिए और इसका प्रयोग आप रेगुलर कर सकते हैं नब्बे दिनों तक। उसके बाद में आप दस पंद्रह दिन गैप कर दीजिए, उसके बाद में फिर से आप रीस्टार्ट कर सकते हैं इसको। तो Multiprex Capsule का प्रयोग करिए। ये पेटेंट medicine नहीं है, लेकिन फिर भी इसका जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा है। तो आप अपने मेडिकल स्टोर पर जाइए जो आपके नज़दीक में हो और वहाँ से जाके Multiprex Capsule को परचेज कर लीजिए। इसका जो है ग्रीन और येलो कलर का पैक होता है, आपको फोटो में दिख रहा होगा स्क्रीन पे, इसी तरह का पैक होता है और इसके जो कैप्सूल होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं। तो इसे आप परचेज कर लीजिए, इसका आप प्रयोग करिए अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो। और जिनकी उम्र अठारह साल से ऊपर की है वही लोग इसका प्रयोग करें, और जो महिलाएं गर्भवती हैं वो इसका प्रयोग ना करें। बाकी सभी लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं जिनकी उम्र अठारह साल से ऊपर की है, और जो महिलाएँ प्रेग्नेंट नहीं हैं वो सभी लोग इसका प्रयोग कर सकती हैं। एक समय केवल प्रयोग करना है, रात में प्रयोग करिए और दिन में इसका प्रयोग नहीं करना है। लेकिन अगर आपको रात में समय नहीं मिल पाता है तो उस केस में आप दिन में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये तो हो गई बेनिफिट की बात। बात कर लेते हैं साइड इफेक्ट के, क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर ये कैप्सूल आपको सूट नहीं करता है तो। साइड इफेक्ट में इसका कोई मेजर साइड इफेक्ट नहीं है, बस हाँ आपके पेट में गैस बन सकता है या फिर आपको लूज मोशन हो सकता है, कुछ इस तरह के इसके साइड इफेक्ट थे। बाकी जैसे अदर कैप्सूल या फिर अदर दवाएँ जितना नुकसान करती हैं उतना नुकसान ये कैप्सूल नहीं करता है।
तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम हो रही है, जैसे आपने एक स्टेप को परचेज किया, यानी दस कैप्सूल को एक स्टेप में दस कैप्सूल आते हैं और इसका जो प्राइस है अस्सी रुपये है। तो अगर आपने एक स्टेप को परचेज़ किया, उसका प्रयोग किया और अगर आपको लग रहा है कि हमें नुकसान कर रहा है, आपके पेट में गैस बन रहा है या फिर आपको लूज मोशन हो रहा है, यानी बार बार लैट्रिन जाना पड़ रहा है, तो उस केस में आप इसका प्रयोग बंद कर सकते हैं। तो आप समझ लीजिए कि ये कैप्सूल आपको नुकसान कर रहा है। लेकिन इस तरह की प्रॉब्लम अगर नहीं होती है आपके साथ में तो आप कंटिन्यू इसका नब्बे दिनों तक प्रयोग करिए और नब्बे दिन प्रयोग करने के बाद में आप लगभग 10 से 15 दिन या फिर एक महीने का बीच में गैप कर दीजिए, फिर आप इसे 90 दिन प्रयोग कर सकते हैं। तो अगर आप एक स्टेप परचेज करते हैं तो आपके पास में चलेगा 10 दिन और आप जो नब्बे दिन का डोज आप एक साथ में भी ले सकते हैं और वो अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आप दस दस दिन का यानी एक एक स्ट्रिप परचेज कर सकते हैं। ये आपको सभी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा और मल्टीप्रेक्स का सिरप भी आता है, उसको भी आप प्रयोग कर सकते हैं, उसका भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। तो अगर आप, आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी फील होती है, बहुत ज़्यादा वीकनेस है, तो उस केस में आप मल्टीप्रेक्स सिरप का, MultiprexCapsule का दोनों का प्रयोग करिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और इसके साथ में आप खाली पेट पेंटाप डीएसआर का प्रयोग करिए। पेंटाप डीएसआर नहीं मिल पा रहा है तो उसके जगह पे और कोई डीएसआर कैप्सूल ले लीजिए, जिसका आप सुबह खाली पेट प्रयोग करिए। और जो आपका MultiprexCapsule है इसका आपको केवल रात में प्रयोग करना है। और अगर आप मल्टीप्रेक्स सिरप का भी प्रयोग करते हैं तो मल्टीप्रेक्स सिरप जो है वो दस एम एल सुबह, दस एम एल शाम को रहेगा। जिनकी उम्र अट्ठारह साल से ऊपर की वही लोग इसका प्रयोग करें। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप अपना ख्याल रखिएगा।